Hello students, welcome to the Sun Academy. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे सम important transition elements. कुछ important transition elements हैं जो हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं, जैसे कि chromium, मैग्नीज, आयरन और कॉपर। तो ये कुछ हमारी बुक के अंदर इनको डिस्कस किया गया है, इनके बारे में कुछ बताया गया है, इनके कुछ कंपाउंड्स के बारे में भी डिस्कस किया गया है, तो वो हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए सबसे पहले इस वीडियो में हम chromium को डिस्कस करेंगे। Chromium क्या होता है, chromium का कलर वगैरह, प्रॉपर्टीज़ और कुछ रिएक्शंस वगैरह हम देखने वाले हैं। तो उसके बाद हम chromium का एक कंपाउंड है potassium dichromate, वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले chromium. Chromium का जो सिंबल होता है वो सी आर होता है। आपको ये जो है वो थ्री डी सीरीज़ के अंदर ये आपको एलिमेंट मिल जाएगा। 24 जो है इसका एटॉमिक नंबर है, तो इसका मतलब है ये किस पे आएगा, ये फोर्थ मेंबर है थ्री डी सीरीज़ का। अगर आप थ्री डी सीरीज़ के अंदर जाएं तो ये चौथे नंबर पर आपको ये chromium जो है वो मिलेगा। Chromium का जो मीनिंग है, chromium वर्ड जो है ये निकला है क्रोम से। क्रोम जो है ये हमारे पास इसका मतलब होता है कलर, तो क्रोम वर्ड का मीनिंग है कलर। और ये इस इसकी वजह से, क्योंकि ये इम्पोर्टेंट कंपाउंड है, ये जो भी कंपाउंड्स बनाता है उसके डिफरेंट कलर्स होते हैं, ज़्यादातर कलर्ड कंपाउंड ये जो है वो बनाता है और बहुत ही अच्छे अच्छे कलर्स जो है वो ये कंपाउंड हमें देता है, ये एलिमेंट देता है। तो इसीलिए इसका नाम जो है वो क्रोम रखा गया। क्रोम का मतलब है कलर, तो क्रोम के नाम पर ही इसका नाम chromium जो है वो रखा गया है। Fourth member of three D series है ये। सिल्वरी ग्रे ग्रे कलर है इसका, ये सिल्वर की कलर का है, मतलब ये जो है वो ग्रे वाइट कलर का आपको नज़र आएगा। और ये जो है इसकी मेटालिक लस्टर भी होती है, मतलब ये शाइनी होता है, चमकदार होता है, आपको आप देखेंगे तो आपको चमकता हुआ नज़र आएगा। ऑक्सीडेशन स्टेट जो है इसकी वो बहुत ही ज़्यादा है, वेरिएबल है, जैसे कि ये किसी कंपाउंड में plus two, plus three, plus four, plus five, plus six तक ये शो कर सकता है, क्योंकि इसकी जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लास्ट आती है वो आती है थ्री डी फाइव और फोर एस वन। तो पहले ये वन से इलेक्ट्रॉन वन लूज़ करेगा तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो प्लस वन भी आती है, लेकिन यहाँ पर हमारे पास बुक के अंदर नहीं लिखी हुई है, तो इसकी प्लस वन भी आएगी। उसके बाद ये प्लस टू यहाँ से डी से जब लूज़ करना स्टार्ट करेगा तो ये इसकी plus two, plus three, plus four, plus five, six तक इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आती है। तो बहुत ही ज़्यादा इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट है। यहाँ पर रिड्यूसिंग एजेंट के तौर पे काम करता है। जब ये अपने कम ऑक्सीडेशन स्टेट में होता है तो ये एक रिड्यूसिंग एजेंट के तौर पे काम करता है। तो जब ये अपनी ऑक्सीडेशन स्टेट जो है प्लस वन, प्लस टू या प्लस थ्री अगर कम ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर होगा तो ये क्या करेगा, रिड्यूसिंग एजेंट के तौर पे काम करेगा, दूसरों को ऑक्सीडाइज करेगा। और अगर ये थोड़ी सॉरी क्या करेगा, दूसरों को रिड्यूस करेगा। रिड्यूसिंग एजेंट है तो दूसरों को रिड्यूस करेगा और खुद ऑक्सीडाइज होगा। जबकि इसकी अगर ऑक्सीडेशन स्टेट ज़्यादा है, हायर ऑक्सीडेशन स्टेट्स के अंदर है, तो ये क्या करेगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के तौर पे काम करेगा और ख़ुद जो है वो रिड्यूस होगा, दूसरों को ऑक्सीडाइज करेगा, मतलब कि ये इलेक्ट्रॉन को गेन कर लेगा। तो इस तरह से ये हमारे पास आ, काम करता है और ये रिड्यूसिंग एजेंट भी है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी है। हायर ऑक्सीडेशन स्टेट पे ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, जबकि लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट पे ये रिड्यूसिंग एजेंट है। अब कुछ इसके रिएक्शन दे, देखते हैं कि ये किस किस कंपाउंड से ये रिएक्शन कर सकता है। तो जैसे कि ये डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड HCl से रिएक्शन कर सकता है। तो जब ये HCl से chromium रिएक्ट करेगा तो यहाँ पर इसका रिएक्शन देख सकते हैं, chromium HCl से रिएक्शन कर रहा है और हमारे पास क्या बन रहा है, ये chromium जो है ये Cl से रिएक्शन यहाँ पर कर लेगा और यहाँ पर बन जाएगा chromium chloride CrCl3। तो chromium क्लोराइड यहाँ पर बन चुका है और यहाँ पर हमारे पास हाइड्रोजन गैस भी यहाँ पर आपको मिल जाएगी। तो इस तरह से ये हमारे पास chromium क्लोराइड बनाता है और हाइड्रोजन गैस बनाता है जब ये HCl के साथ रिएक्शन करता है। तो ये रिएक्शन आपको याद रखना है। उसके बाद ये रिएक्शन करता है ऑक्सीजन के साथ। ऑक्सीजन के साथ जब ये रिएक्शन करता है तो ये chromium ऑक्साइड बनाता है और ये जो है जब भी ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेगा तो हमारे पास इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट क्या बनेगी, तो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ से निकाल सकते हैं हम। ऑक्सीजन की है माइनस टू, माइनस टू है तो यहाँ पर टोटल थ्री ऑक्सीजन है, इसकी माइनस सिक्स हो जाएगी। जबकि दो chromium एक के साथ लगे हुए हैं तो इसकी यहाँ पर ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो प्लस थ्री हो जाएगी। तो दो chromium प्लस सिक्स और ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे। तो इस तरह से प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट पे ये रिएक्शन करेगा ऑक्सीजन के साथ। और ये जो रिएक्शन है इसके इसको हाई टेम्परेचर पे करना होता है और इसको हीट ज़्यादा देनी होती है, तब जाके ये रिएक्शन होता है। और उसके बाद ये वाटर के साथ भी रिएक्शन कर सकता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं वाटर के साथ रिएक्शन जो करे करेगा, जो ये हीट के अंदर रिएक्शन करेगा, डायरेक्टली वाटर के साथ ये रिएक्शन नहीं करता। रिएक्शन विद स्टीम, ये स्टीम के साथ करता है, मतलब वाटर जो है जब एवापोरेट होता है तो उन स्टीम के साथ ये chromium रिएक्ट कर सकता है। तो जब स्टीम के साथ ये रिएक्शन करेगा तो क्या बनाएगा, एक तो हमारे पास वही कंपाउंड बनेगा chromium ऑक्साइड और साथ में हाइड्रोजन गैस हमारे पास बन जाएगी। तो यहाँ पर ये क्या कर रहा है, फिर से ऑक्सीजन के साथ ही रिएक्शन कर रहा है, जो कि स्टीम के अंदर ऑक्सीजन मौजूद है उसके साथ ही ये रिएक्शन कर रहा है और हमारे पास chromium ऑक्साइड बना रहा है और साथ में हमें हाइड्रोजन गैस मिल रही है। तो इस तरह से ये तीन रिएक्शंस हैं इंपॉर्टेंट, आपको इन्हें याद रखें। और ये chromium का वाटर के साथ, ऑक्सीजन के साथ और हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ जो है रिएक्शन हो रहा है। और आगे चलते हैं, ये हमारे पास chromium की कुछ प्रॉपर्टीज़ थी। उसके बाद हमारे पास एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपाउंड आता है जो कि chromium का है।
और उससे पहले इसकी यूजेस क्या हैं, chromium किन किन सब्सटेंस के अंदर यूज़ होता है। तो सबसे पहले इसका यूज़ है production of stainless steel. Stainless steel के अंदर इसका यूज़ होता है, मतलब जो स्टील हम यूज़ करते हैं हमारे बर्तन के अंदर, वो सारा स्टील जो है वो प्रोड्यूस करने के लिए chromium का यूज़ किया जाता है, जिसके अंदर आयरन और दूसरे कंपाउंड्स यूज़ होते हैं, दूसरे एलिमेंट्स यूज़ होते हैं। तो ये जो है उसके अंदर स्टील, स्टील को बनाने के लिए ये यूज़ होता है। क्रोम प्लेटिंग करने के लिए, क्रोम प्लेटिंग क्या होती है, किसी सब्सटेंस पे हम जो है वो क्रोम की, chromium की लेयर जो है वो लगा देते हैं। तो इस तरह से ये हमारे पास एक बर्तन है, इसके ऊपर हम क्या करते हैं, एक लेयर बनवा देते हैं जो कि chromium की है, इसे हम क्रोम प्लेटिंग कहते हैं। ये इलेक्ट्रोप्लेटिंग होती है और इस, इस वजह से क्या होता है, सब्सटेंस के ऊपर जो है वो ये जो chromium है ये ज़्यादा जंग वगैरह से बचाता है सब्सटेंस को और उन्हें पेंट करने में भी हेल्प करता है ताकि वो उस पर पेंट जो है वो सही से टिक पाए। तो इसीलिए हम क्रोम प्लेटिंग करवाते हैं। उसके बाद पिगमेंट्स के अंदर ये यूज़ होता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा कलर्ड कंपाउंड बनाता है, तो पिगमेंट जो होते हैं वो जो कलर होते हैं उन्हें बनाने के लिए भी ये chromium यूज़ किया जाता है। साथ में कैटलिस्ट के तौर पे तो ये यूज़ होता ही है हमारे पास। ये Transition Elements ज़्यादातर कैटलिस्ट के तौर पे यूज़ होते हैं, तो रिएक्शंस के अंदर chromium कैटलिस्ट के तौर पे यूज़ किया जाता है। तो आइए इस कंपाउंड को डिस्कस करते हैं कि ये कंपाउंड कौन सा है, potassium dichromate, इसकी क्या प्रॉपर्टीज़ हैं और ये किस से रिएक्शन करता है, इसके यूजेज क्या हैं, ये सब कुछ डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास potassium dichromate है, इसका जो फार्मूला है वो है K two C R two O seven, K two C R two O seven, C R two O seven. ये जो हमारे पास है इसे हम कहते हैं क्रोमेट आयन। क्रोमेट आयन हमारे पास दो तरह के होते हैं। क्रोमेट जो है ये क्या है, एक्चुअली क्रोमेट आयन्स होते हैं और ये जो है तब बनते हैं जब chromium ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करता है, तो इन्हें हम कहते हैं क्रोमेट। अब यहाँ पर ये इसके ऊपर चार्ज लगा हुआ है तो ये क्रोमेट आयन कहलाता है। तो C R two O four ये एक क्रोमेट आयन है और यहाँ पर हमारे पास ये जो है डाइक्रोमेट आयन है जिसके अंदर C R two O seven लगा हुआ है। तो यहाँ पर ये टू नहीं होगा, यहाँ पर ये क्रोमेट आयन है और यहाँ पर ये क्या है, ये डाइक्रोमेट आयन है। इसका जो माइनस टू चार्ज थी वो इस पोटेशियम के साथ सेटिस्फाई हो गई है, तो इस तरह से ये पूरा कंपाउंड बन जाता है। जब क्रोमेट, ये हमारे पास क्या है, डाइक्रोमेट आयन है, तो डाइक्रोमेट आयन के अंदर जब पोटेशियम रिएक्ट करता है तो हमारे पास potassium dichromate बनता है। और ये potassium dichromate जो है हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं। तो इसके अंदर इसकी जो अपीयरेंस है वो क्या है, रेड क्रिस्टलाइन सॉलिड है। ये एक सॉलिड है जो कि क्रिस्टलाइन सॉलिड है। हमने पढ़े थे दो टाइप्स के सॉलिड, एमॉर्फस सॉलिड और क्रिस्टलाइन सॉलिड, जिसकी एक प्रॉपर शेप होती है, प्रॉपर ज्योमेट्री होती है, उसे क्रिस्टलाइन सॉलिड कहते हैं। तो ये क्रिस्टल क्रिस्टलाइन सॉलिड है, रेड इसका कलर होता है, रेड कलर का होता है। ज़्यादातर ये chromium के जो कंपाउंड्स है वो कलरफुल होते हैं, तो इसीलिए ये इसका कलर क्या है, रेड है। और ये सॉल्यूबल इन वाटर है, वाटर के अंदर ये इजीली डिज़ोल्व हो जाता है, सॉल्यूबल है। और जब इसको वाटर में हम सॉल्यूबल डिज़ोल्व करते हैं तो क्या होता है, जब हम इसको वाटर में डिज़ोल्व करते हैं तो ए, कुछ हमें अजीब चीज़ देखने को मिलती है कि ये कंप्लीट डिज़ोल्व नहीं होता।
पानी में डिज़ोल्व होने पर ये दो कंपाउंड्स बनाएगा हमारे पास, दो आयन्स होंगे। यहाँ पर है एक K two C R two O four, K two C R O four ये हमारे पास कहलाता है पोटेशियम क्रोमेट, जबकि ये है potassium dichromate. तो इसका जो आयन है ये है क्रोमेट आयन और इसका जो आयन है ये है डाइक्रोमेट आयन। अगर हम पोटेशियम को हटा दें तो इस पर जो है वो इस पर भी माइनस टू चार्ज होगी और इस पर भी माइनस टू चार्ज होगी। तो अब ये जो दो आयन्स हैं ये फिफ्टी फिफ्टी परसेंट होंगे इस सॉल्यूशन के अंदर। अगर हम इस कंपाउंड को वाटर के अंदर डिज़ोल्व करेंगे तो दो कंपाउंड्स होंगे आपस में जो है वो एग्जिस्ट करेंगे इक्विलिब्रियम के अंदर। इक्विलिब्रियम के अंदर मतलब ये जो रिएक्शन होगा ये रिवर्सिबल होगा, वाटर के साथ इनका रिएक्शन जो होगा वो रिवर्सिबल होगा और उसमें दो कंपाउंड्स जो होंगे वो आपस में इक्विलिब्रियम के अंदर होंगे और जो है वो एक दूसरे के अंदर कन्वर्ट हो सकते हैं वो दोनों कंपाउंड्स, और साथ में पीएच सेंसिटिव होते हैं। अगर हम एसिड या बेस ऐड करेंगे तो उसका इक्विलिब्रियम जो है वो शिफ्ट होता रहेगा दूसरी तरफ, और उस तरफ से हमें जो है वो डिफरेंट कंपाउंड्स इन दोनों में अंदर या तो हमें क्रोमेट आयन मिलेंगे या तो हमें डाइक्रोमेट आयन मिलेंगे। तो यहाँ पर इस इक्वेशन में आपको ये इक्विलिब्रियम दिखेगा। यहाँ पर आप देखें तो यहाँ पर है C R two O seven, ये हमारे पास जो है वो ये डाइक्रोमेट आयन है, जबकि C R two O four ये क्रोमेट आयन है। तो जो डाइक्रोमेट आयन है ये कन्वर्ट होता है क्रोमेट आयन में और क्रोमेट आयन जो है वो डाइक्रोमेट आयन में कन्वर्ट होता रहता है। और ये जो डाइक्रोमेट आयन है ये रेड कलर का है, जबकि क्रोमेट आयन येलो कलर का है। तो अब क्या होगा, यहाँ पर ये पीएच सेंसिटिव है, the equilibrium is pH sensitive. pH sensitive का मतलब है अगर इसमें एसिड या बेस ऐड किया जाए तो इक्विलिब्रियम जो है वो डिफरेंट जगह पर शिफ्ट होगा, या राइट की तरफ या लेफ्ट की तरफ जो है ये शिफ्ट होगा। तो देखें अगर when an acid is added, अगर हम एसिड को ऐड करते हैं इस इक्विलिब्रियम के अंदर, तो यहाँ पर हम एसिड को ऐड कर रहे हैं, H प्लस आयन का मतलब है एसिड, तो यहाँ पर एसिड को जब ऐड किया जा रहा है the equilibrium shift to left, ये इक्विलिब्रियम क्या करेगा, लेफ्ट की तरफ शिफ्ट करेगा, क्योंकि ये H प्लस जो होगा ये यहाँ पर ओ इसके ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेगा और यहाँ पर वाटर बना लेगा, न्यूट्रलाइज कर देगा इसको, जिस और उसके बाद हमें जो मिलेगा वो होगा C R two O seven chromate ion मिल जाएगा, डाइक्रोमेट आयन मिल जाएगा, और ये हमारे पास होता है रेड कलर का। तो इस सॉल्यूशन का कलर रेड हो जाएगा। अगर हम, हम अगर एसिड लगाएंगे तो क्या होगा, इक्विलिब्रियम लेफ्ट की तरफ शिफ्ट होगा और हमें डाइक्रोमेट आयन मिलेंगे, और ये क्या होगा, यहाँ पर इस पूरे सॉल्यूशन का कलर क्या हो जाएगा, रेड हो जाएगा, और हमें ज़्यादा डाइक्रोमेट आयंस मिलेंगे, जो कि यहाँ पर है C R two O seven हमें मिलेंगे ज़्यादा आयंस। उसके बाद अगर हम इसमें बेस को ऐड करते हैं तो क्या होगा, बेस को अगर हम यहाँ पर ऐड करें तो ये वाटर हम ऐड कर रहे हैं और वाटर एज अ बेस यहाँ पर वर्क करेगा। वाटर जो है वो एसिड भी होता है, बेस भी होता है, एम्फोटेरिक सब्सटेंस है, तो यहाँ पर ये करेगा बेस के तौर पे एक्ट करेगा, और यहाँ पर इक्विलिब्रियम जो है वो राइट की तरफ शिफ्ट करेगा, और राइट की तरफ शिफ्ट करेगा तो ज़्यादा क्रोमेट आयंस बनेंगे और ये जो, जो भी सॉल्यूशन होगा उसका येलो कलर हो जाएगा। तो एसिड के ऐड, ऐड करने पर रेड कलर हो रहा है और बेस के ऐड करने पर येलो कलर हो रहा है, तो ये पूरा इक्विलिब्रियम जो है वो शिफ्ट हो रहा है।
पीएच की वजह से, हमारी इस पीएच सेंसिटिविटी की वजह से ये चेंज हो रहा है और इस तरह से ये इक्विलिब्रियम जो है वो चेंज होता रहता है। और जब भी हम इस कंपाउंड को वाटर के अंदर डिज़ोल्व करते हैं तो ये क्या होता है, इनके आयंस के बीच में पोटेशियम तो वही सेम रहता है, लेकिन आयंस के बीच में क्या होता है, एक तरह का इक्विलिब्रियम बन जाता है। उसके बाद आगे चलते हैं, ये एक प्रॉपर्टी थी इसकी जिसको जिसको हमने डिस्कस किया। Potassium dichromate is prepared from chromate salts. Potassium dichromate जो है वो ज़्यादातर क्रोमेट साल्ट से बनता है। क्रोमेट साल्ट, क्रोमेट आयन हमने अभी देखा कौन सा है, सी आर ओ सेवन, ये हमारे पास सी आर ओ फोर ये क्रोमेट आयन है, और डाइक्रोमेट हमारे पास जो है C R two O seven है। अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि क्रोमेट साल्ट क्या है, तो जब भी कोई मेटल जो है वो लग जाता है इस क्रोमेट आयन से तो ये साल्ट बनाता है। यहाँ पर है एन सोडियम जो है वो डाइक्रोमेट ये साल्ट है, N A two C R two O four ये साल्ट है। तो इस तरह से क्रोमेट साल्ट के साथ जो है वो क्रोमेट साल्ट से ही बनते हैं हमारे ये जो कंपाउंड है potassium dichromate, ये क्रोमेट साल्ट से बनता है। तो या फिर इसे हम जो इस इक्विलिब्रियम से भी ड्राइव कर सकते हैं। यहाँ पर देखें ये बन रहा है डाइक्रोमेट आयन बन रहा है, तो इसके साथ हमारे पास पोटेशियम भी मौजूद है। तो पोटेशियम यहाँ पर इस इक्विलिब्रियम से भी हम यहाँ से इक्विलिब्रियम को राइट की तरफ शिफ्ट करवा के ये हम सब कंपाउंड ले सकते हैं। इसके साथ पोटेशियम भी होगा, तो इस तरह से ये कंपाउंड हम ले सकते हैं यहाँ से। तो ये प्रिपेयर किया जा सकता है इस इक्विलिब्रियम से, या फिर ये जो है वो साल्ट से, क्रोमेट साल्ट से बनाया जा सकता है। अब ये क्रोमेट साल्ट हमें हमारे पास कहाँ से आएंगे? ये क्रोमेट साल्ट्स जो है वो हम नेचुरली हमें मिलते हैं, जो हमारे पास क्रोमाइट सब्सटेंसेस होते हैं, जो क्रो क्रोमाइट और होता है जो हमें ज़मीन से मिलता है, तो वहाँ से हम इसको ड्राइव करते हैं क्रोमेट साल्ट्स को, क्रोमेट को, और उनके साल्ट्स बना के हम उससे यहाँ पर कंपाउंड बनाते हैं जो है potassium dichromate. अब potassium dichromate प्रिपेयर किया जाता है क्रोमेट साल्ट से, आपको ये याद रखना है। उसके बाद potassium dichromate एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, आपको पता है। तो जैसे कि chromium एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट था, रिड्यूसिंग एजेंट भी था, वैसे ही ये हमारे पास potassium dichromate ये एक बहुत ही अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, दूसरे दूसरे सब्सटेंसेस को ये ऑक्सीडाइज कर देता है। तो उसके हिसाब से हमारे पास यहाँ पर दो रिएक्शंस हैं, इनको हम अच्छे से देखेंगे ताकि हमें पता चले कि कैसे ये अपने ऑक्सीडेशन रिएक्शंस करता है। तो एक रिएक्शन है redox titration of potassium dichromate with एक हमारे पास एसिड है ऑक्सैलिक एसिड। तो potassium dichromate जो है वो ऑक्सैलिक एसिड के साथ रिएक्शन करता है और वहाँ पर हमारे पास ये क्या करता है, उसको ऑक्सीडाइज करता है, ऑक्सीडाइजिंग के तौर पे एक्ट करता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के तौर पे एक्ट करता है। तो यहाँ पर हम आप देखें तो हमारे पास ये ऑरेंज कलर का जो है कंपाउंड है जो कि potassium dichromate है। इसको आयोनिक फॉर्म में लिखा गया है, माइनस टू चार्ज यहाँ पर दी गई है, आयोनिक फॉर्म है ये, उसका यहाँ पर पोटेशियम नहीं है, इसका मतलब ये क्या है, आयोनिक फॉर्म है। तो यहाँ पर हमारे पास ये रिएक्शन करेगा इस एसिड के साथ H two C A two O four, ये एसिड जो है ऑक्सैलिक एसिड कहलाता है, इस एसिड के साथ रिएक्शन करेगा और यहाँ पर H plus आयन लगा है, इसका मतलब है ये क्या है, एसिडिक मीडियम के अंदर ये रिएक्शन हो रहा है।
एसिडिक मीडियम है, जो सॉल्यूशन है वो एसिडिक है, जिसके अंदर ये रिएक्शन टेक प्लेस कर रहा है इन दोनों का, वो एसिडिक मीडियम है। तो इस एसिडिक मीडियम के अंदर ये इन दोनों का रिएक्शन हो रहा है और बदले में हमारे पास क्या बन रहा है, एक chromium बन रहा है जो कि जिसकी हमारे पास प्लस थ्री चार्ज है, और एक हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड बन रहा है और वाटर बन रहा है। तो अब ये जो है क्या हो रहा है, ये ऑक्सीडाइज हो रहा है। यहाँ पर chromium की इस पर चार्ज कितनी है, यहाँ पर chromium पे जो ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस सिक्स है, और यहाँ पर chromium की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी हो गई है, प्लस थ्री। तो प्लस सिक्स से प्लस थ्री के अंदर ऑक्सीडेशन स्टेट इसकी जा रही है, मतलब इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट कम हो रही है, लो हो रही है, और ऑक्सीडेशन स्टेट कम हो रही है, इसका मतलब है ये यहाँ पर ये क्या हो रहा है, chromium यहाँ पर रिड्यूस हो रहा है और दूसरे को ऑक्सीडाइज कर रहा है। तो यहाँ पर ये जो एसिड है ऑक्सैलिक एसिड, ये ऑक्सीडाइज हो गया है और इसको ऑक्सीडाइज करने वाला जो कंपाउंड है वो हमारे पास potassium dichromate है, जो हम पढ़ रहे हैं। potassium dichromate इसको ऑक्सीडाइज कर रहा है और ऑक्सीडाइज करने की वजह से ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहलाता है। तो यहाँ पर इस यहाँ पर पहले इस पूरे सॉल्यूशन का जो कलर है वो ऑरेंज था, जबकि ऑक्सीडेशन होने के बाद इसका कलर रेड हो गया है। तो इस तरह से ये ऑक्सीडेशन कर रहा है। दूसरा हमारे पास एग्जांपल है जिसके अंदर हमारे पास फिर से ऑक्सीडेशन इसकी हो रही है। तो यहाँ पर आप देखें कि ये आयरन के साथ जब रिएक्ट कर रहा है तो हमारे पास ये भी एसिडिक मीडियम, एक्चुअली ये आयरन के साथ रिएक्शन नहीं कर रहा है, लेकिन यहाँ पर किसी आयरन के कंपाउंड के साथ रिएक्शन कर रहा है। लेकिन यहाँ पर आयोनिक फॉर्म में ये इक्वेशन है, तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ये जो है हमारे पास potassium dichromate को भी जो आयन के फॉर्म में लिखा हुआ है, क्रोमेट के फॉर्म में लिखा हुआ है। तो इस तरह से यहाँ पर ये आयरन के साथ जब रिएक्शन करेगा तो इस तरह से आयरन को ऑक्सीडाइज कर देगा और ख़ुद रिड्यूस हो जाएगा। और यहाँ पर chromium की जो ऑक्सीडेशन स्टेट थी वो प्लस सिक्स थी, लेकिन यहाँ पर ये फिर से प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर आ जाएगा। और आयरन की यहाँ पर प्लस टू थी, लेकिन यहाँ पर आयरन जो है वो प्लस थ्री के अंदर आ गया। तो आयरन क्या हो गया है, ऑक्सीडाइज हो गया है, जबकि ये chromium खुद रिड्यूस हो गया है। तो इसीलिए यहाँ पर भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के तौर पे ये काम कर रहा है। साथ में हमारे पास वाटर हमें मिल रहा है। तो पहले सॉल्यूशन का जो कलर था वो ऑरेंज था, ऑक्सीडेशन होने के बाद जो कलर है वो ग्रीन है। तो यहाँ पर भी कलर पहले और ऑरेंज था, बाद में ग्रीन हो गया है। अब यहाँ पर इससे हमें पता क्या चल रहा है, ये हम जो है पूरा रिएक्शन क्यों करवा रहे हैं, ये एक्चुअली रिएक्शंस यूज़ किए जाते हैं कंसंट्रेशन को, एनालाइट की कंसंट्रेशन को डिटेक्ट करने के लिए। यहाँ पर एनालाइट मतलब है वो सब्सटेंस जो कि यहाँ पर रिड्यूस हो रहा है और दूसरा सब्सटेंस जो कि यहाँ पर ये यूज़ हो रहा है। तो सपोज़ इसके अंदर क्या था, हमारे पास ऑक्सैलिक एसिड यूज़ कर रहे थे, यहाँ पर कोई और आयरन का आयरन का कंपाउंड हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। तो इस तरह से इनकी कंसंट्रेशन, यहाँ पर ऑक्सैलिक एसिड की कंसंट्रेशन को हम डिटेक्ट करने के लिए ये हम यूज़ कर रहे हैं। जितना गहरा जो है यहाँ पर कलर ग्रीन कलर आएगा उतना ज़्यादा जो है ऑक्सैलिक एसिड जो है कंसनट्रेटेड होगा यहाँ पर। तो इस तरह से इसकी कंसनट्रेशन के लिए यहाँ पर ये हम यूज़ करते हैं ऑक्सीडेशन का रिएक्शन इन दोनों का, और इसे हम टाइट्रेशन कहते हैं। तो यहाँ पर ये concentration of analyte is detected by the colour change, जितना ज़्यादा कलर चेंज हो रहा है उतनी ज़्यादा उसकी कंसनट्रेशन हम यहाँ पर डिटेक्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें ये पता चलता है कंसनट्रेशन के बारे में। तो ये हमारा कंपाउंड था जो कि chromium से रिलेटेड था। होपफुली आपको ये आज का टॉपिक पसंद आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम मैग्नीज़ को और मैग्नीज़ के जो कंपाउंड है उसको डिस्कस करेंगे, मैग पोटेशियम पर मैग्नेट को डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। Thank you so much for watching. अल्लाह हाफिज़।